प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप और नेवर मिस अनादर अपडेट गैंद सिंग के आगे भी बल्ले बाज लड़ खड़ाते हुए नजराय हैं लेकिन 360 डिगरी बॉलिंग के बारे में ना कभी किसी ने सोचा और नाही देखने को मिला पिछले दिनों अंडर 23 करनल सी के नाइड़ी ट्रॉफी में बंधाल के खिलाफ कल्ल्याणी में यूपी के लेफ्ट आर्म इस्पीनर शिवा सिंग ने 360 डिगरी घुमाते हुए गैंद बाजे की लेकिन एंपायर विनोज शेशन ने उस गैंद को डैड बॉल करार दिया गैंद डालने से पहले शिवा पूरी तरह घुमे और गैंद फेंगी इसके बाद सोशल मेडिया और क्रिकेट जगत में नई बहस छिट गई कि अगर बल्ले बाज को स्विच हिट और रिवर्स हिट की आजाती है तो गैंद बाज को 360 डिगरी बॉलिंग करने का अधिकार क्यों नहीं पाकिस्तान के पूर तेज गैंद बाज शोय बाक्तर ने ट्वीच किया वहां क्या 360 डिगरी गैंद बाज है ऐसा पहले कभी नहीं देखा गया वहीं पूर भारतिया उपनर अकास चोपड़ा ने एक वीडियो जारी कर बताया कि इस मामले में क्या होना चाहिए यूरा सिंग ने अपने ओफिशिल इंस्टाग्राम अकाउंट पर इस वीडियो को पोश्ट करते हुए पूछा कि ये गैंद लीगल है या नहीं